देखिए बहुत सारी बाते ऐसी हैं जो सिर्फ मैं प्रवेश्वों से बात कर सकता हूँ और कुछ कारण ऐसे हैं जो मैं आपको भी बता सकता हूँ कि मुझे लगता है कि हमें जो है और ज़्यदा समनवे की जरूरत थी और हम प्रत्याशी हमने जो है लेट डिकलेर कि बाजपा जब हमने प्रत्याशी डिकलेर किये बाजपा का तो दूसरा या तीसरा राउंड पूरा हो चुका था वो भी एक कारण रहा और पैसा बारतिय जनता पाठी ने पानी की तरह भाया हमेरे पास तो उतने साधन नहीं थे वो भी एक कारण रहा और कहीं न कहीं राम मंदर के नाम पर भी भारतिय जनता पाठी को वोट पड़े हैं इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम सारा का सारा पला जाड़ दें जहां हमें लगता है कि हमें और जादा इंप्रूव करने की ज़रूर था है मैंने तो चुनाओं के नतीज़ों के बाद भी यह बात कही थी कि हमें चिनतन और मन्थन करने की ज़रूर था है अगर किसी घर में कोडा ज़्यादा हो जाता तो उसे कारपिट के नीचे धखना गलत है हमें स्वाई क करने की जरूर रहता है तो निश्चे तोर पे हमें स्पाई की जरूर रहता है कि मुदी फेक्टर भी कामियाद रहा है इन सिनावियों में कुछ हता है मैं शत प्रतिशत नहीं क्योंगा लेकिन परभाव जो है डाला है क्योंकि जिस धंक से राम मंदर के नाम पर एक महौल पुटराखंड और मध्या प्रदेश को छोड़कर इसका असर नहीं हुआ अजोड़े में असर नहीं हो यूँकि जो भातिय जन्तापार्टी का प्रत्याशीता वो चुनाओ अहारा वह तो असर नहीं हुआ लेकिन कहीना कहीं असर जो है इन राज्यों में हुआ है क्योंकि ज़्यों प्रत्याशीता वह तो असर नहीं है लेकिन जो काम होते हैं वो धरातल पर नहीं हो पाते हैं मुझ्यमंत्री के साहिन नहीं के बाद भाति देखिए एक विधायक होने के नाते मैंने इस बात को महसूस किया मैं सभी अधिकारियों की बात नहीं करता लेकिन कुछ अच्छ सरब अधिकारी नहीं कुछ आ था, मैं सभी की बात नहीं करता हैं अच्छ सरकारव का perdu मुसलक पुंचाना उन्हें लागू करना अप सरशाही की जिम्य वारी हैं इस विष्य में मुझे लगता है कि हमें सोचने की जरूर है कोज़र कमेटी की समनी के इसमारे में बात की गई है कि संगठना किस तरक और या सबकार किस तरक और दुछ परीबता नहीं करने ही आवश्चता है? नहीं देखिए वो हम अपनी राय देने वाले कोई नहीं होते कि क्या होना चोहिए वो पार्टी आला कमान खुद फैसला लेती है लेकिन जबीनी स्तर पर जो हमने मैसूस किया और विदोट एनी प्रेजुडेस क्योंकि मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं है जो एक संगठन का व्यक्ति होने के नाते संगठन के प्रती मेरी निष्टा चुपी नहीं है जो बात मुझे लगी कि पार्टी को किस तरह से हमें मजबूत करना है क्योंकि अब ये चुनाओ तो निकल गए लेकिन तीन सड़े तीन साल का समय विदान सभा में है और ये समय बीते कोई पता नह ही लगता और जिस तरह का कंफ्यूजन पिछले छे मिने में हिमाचल की रानिती में रहा है वो प्रदेश के लिए भी अच्छा नहीं है क्योंकि अब इस सोच की जुरूरत है कि हमारी सरकार बनी है जो लोगों से हमने वाइदे की हैं उन वाइदों को हम जो है पूरा करे हम अफसरशाई पे लगाम लगाएं और सबसे बड़ी चुनोती प्रदेश की वित्ती स्थिति की है इसे भी हमें देखने की जुरूरत है क्योंकि लगातार करजा बढ़ रहा है किस तरह से रिसोर्स मॉबलाइजेशन होंगे किस तरह से कुछ खर्चों पे हमें रोक लगाने की जुरूरत है यह हमें सकती से निर्णे जो है लेने पड़ेंगे ताकि प्रदेश में विकास की जो गति है और हलंकि अभी भी काम होते रहें और इस बात को भी मैं कहना चाहूंगा कि इतनी बड़ी आपदा के बावजूद हलंकि हमें केंदर से जो मदद की दरकार थी व लेकिन हमारा काम खतम नहीं होता विकास में निरंतरता जो है बनी रहनी चे मंटियों हमें पूरत काली जी पाजी क्या लग रहा है आपको फ़कारत क्या गया और उनकी सामनी जागी में रहा हूंगे सबसे पहले तो मैं पाटी आला कमान के फैसले का स्वागत करता हूं कि उन्हों ने दो बहुती वरिष्ण नेता पुनिया साथ शिर्मती रजनी पाठिल जी उन्हें हिमाचल जो है भेज़ा है अभी लोकसभा के चुनाव के नतीजें वो हमारे अनुकूल नहीं रहे दोनों प्रवेशक विस्तार से जो हमारे पाठी के विधायक हैं हमारे जो है परदेश के जीला के ब्लॉकस्तर के जो पदादिकारी हैं उनसे फीड़ बैक ले गए और उस फीड़ बैक के बाद वो पाठी आला कमान को जो है आउगध कराएंगे पार्टी का कारा करता होने के नाते मैंने भी जो है अभी इनसे मिटिंग की क्योंकि मैं पूरो में देक्ष रहा हूं तो मैंने जो अपना नुभाव है जो मुझे लगा कि हमें किस तरह से आने वाले समय में पार्टी को मजबूत करना है मैंने वो बात प्रवेश्कों के समुक रखी है और मुझे पूरी उमीद है कि निश्चे तोर पर आने वाले समय में जो हमारी कम्या है वो दूर हो तो क्या कर दो क्या कर दो क्या क्या जो क्या क्याओ है